सीरिया में रासायनिक हमले के 3 दिन बाद अमेरिका की सीरियाई एयरबेस पर मिसाइलें दागने का जहां ब्रिटेन, इजरायल, तुर्की, जापान, जर्मनी ने समर्थन किया है, वहीं रूस इस हमले से बुरी तरह से बिफर गया है। रूस ने इसके लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आपात बैठक बुलाई है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने इसे अंतर्राष्ट्रीय कानून का उल्लंघन बताया है। उन्होंने कहा कि इससे रूस और अमेरिका के संबंधों को गंभीर आघात लगा है। रूस को करारा जवाब देते हुए अमेरिकी अधिकारियों ने कहा है कि मिसाइल हमले से पहले उन्होंने इसकी सूचना रूसी अधिकारियों को दे दी थी और हमले में रूसी सैनिकों की हवाई ठिकाने में मौजूदगी का ध्यान रखा गया। आपको बता दें कि सीरिया में मार्च 2011 से चल रहे गृह युद्ध में रूसी राष्ट्रपति पुतिन बशर अल असद के साथ हैं, जबकि विद्रोहियों को अमेरिका का समर्थन मिल रहा है। दोनों ओर से चल रहे युद्ध में दसियों हजार लोग मारे जा चुके हैं, जबकि लाखों बेघर हो चुके हैं। मंगलवार को विद्रोहियों के ठिकाने पर अचानक रासायनिक हमला हुआ, जिसमें करीब 100 लोग मारे गए। सीरिया के मुद्दे पर अमेरिका और रूस आमने सामने आ गए हैं। रासायनिक हमले के बाद जब अमेरिका ने सीरिया पर हमला किया तो रूस इससे भड़क गया है और उसने अमेरिका को युद्ध की चेतावनी दे डाली। देखते रहिए DB live.